हेलो साथियों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel fit ITI पे। और आज हम लोग यहां पे बात करने वाले आए हैं किस के बारे में, DSSSB workshop attendant की जो वैकेंसी आई थी आपकी, उसके एग्ज़ाम डेट के बारे में कि उसका भैया एग्ज़ाम कब होगा, एग्ज़ाम डेट के बारे में। तो देखिए DSSSB का जो एग्ज़ाम है अभी नवंबर लास्ट में जो है, नवंबर लास्ट में लगा हुआ है, नवंबर लास्ट में लगा हुआ है किसका, zero three oblique two zero two three का, जिसमें कि वेरियस पोस्ट है, है ना। इसमें क्या है, अलग अलग बहुत सारी पोस्टों के जो है वो वैकेंसीज निकली हुई थी, उसका जो है एग्ज़ाम लगा हुआ है। तो भाई सवाल ये उठता है कि वर्कशॉप अटेंडेंट की जो वैकेंसी आई हुई थी या जो आईटीआई इंस्ट्रक्टर के साथ में है ना वर्कशॉप अटेंडेंट की वैकेंसी आई थी जिसमें सभी ट्रेड वाले बच्चे एलिजिबल थे, उसका एग्ज़ाम कब होगा ना। तो देखिए नवंबर में तो कोई चांस नहीं, नवंबर में जो है वो कोई चांस नहीं है। दिसंबर आप, आपका आता है और जनवरी आता है। देखिए दिसंबर और जनवरी में DSSSB के द्वारा कोई भी परीक्षाओं का आयोजन नहीं किया जाता है, जैसा कि पिछला रिकॉर्ड रहा है। अब इसका मैं कारण भी बताता हूं। इसका कारण ये है कि जो DSSSB office है ना, वहां पे जो ड्रेस कोड है वो जो आपका हाफ स्लीव होती है वो है। अब ठंडी बहुत ज़्यादा होती है तो हाफ स्लीव में जो है आना, सर्वाइव कर पाना, एग्जाम करा पाना इतना हार्डली थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। जहां तक मुझे लगता है कि यही रीज़न होगा। बाकी आने वाले पी-, जो पीछे दो तीन साल बीत गए हैं, पीछे दो तीन सालों में दिसंबर और जनवरी में DSSSB द्वारा जो है वो कोई भी एग्जाम कंडक्ट नहीं कराए जा गए हैं, ठीक है। तो आपका भी वर्कशॉप अटेंडेंट का एग्जाम नवंबर में भी नहीं होने वाला है, दिसंबर में भी नहीं होने वाला है और जनवरी में भी नहीं होने वाला है। तो भाई सवाल उठता है कि कब होने वाला है ना, इतना समय तो हो गया, उसके बाद जो नोटिफिकेशन आ रहे हैं उनका भी कुछ ना कुछ निकल रहा है, लेकिन वर्कशॉप अटेंडेंट की जो है वो क्यों नहीं हो पा रहा है। तो देखिए नवंबर, दिसंबर, जनवरी में तो कोई चांस नहीं है, लेकिन आपका जो एग्जाम है वो फरवरी और मार्च के बीच जो है वो आपका कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो फरवरी और मार्च के बीच कंडक्ट करा, करा लिया जाएगा। और DSSB workshop attendant का सिलेबस भी जो है वो कहीं पे डिस्क्लोज नहीं किया गया है, लेकिन मैंने DSSSB workshop attendant की जो जॉब प्रोफाइल होती है उसके अकॉर्डिंग और भी जो DSSSB में जो ITI, गवर्नमेंट ITI में लोग वर्क कर रहे हैं उनसे मैंने पूछा है कि वर्कशॉप अटेंडेंट का क्या जॉब प्रोफाइल होता है, यानी कि काम क्या करना होता है। उसके अकॉर्डिंग मैंने जो है एक जनरल सिलेबस जो है वो आपको डिस्कस करवा दिया है। तो हमने इसका जो है वो सिलेबस भी आपको बताया है, तो उस सिलेबस वाली वीडियो मैं आपको जो है वो क्या कर दूंगा, नीचे लगा दूंगा।
वो आप लोग क्या करना जा कर के देख लेना, ठीक है। बाकी इसकी फुल जो है वो फुल कोर्स जो है वो हमारे एप्लीकेशन पे चल रहा है, तो हमारा ऐप आज ही आप डाउनलोड करें, नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक है आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप ऐप डाउनलोड करें, अपनी पढ़ाई को पूरी करें। उसके अलावा उस कोर्स में आपको नोट्स भी मैं जो है वो आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, साथ में लाइव क्लासेस हैं, डाउट क्लास हैं और टेस्ट सीरीज़ है। तो मैं 10 टेस्ट सीरीज़ जो है आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, तो 10 टेस्ट आपको देने को मिल जाएगा और साथ में जो नोट्स रहेगी वो मिल जाएगी आपको और क्लासेस मिल जाएंगी। इसका सिलेबस आप एक बार और चेकआउट कर लेना। इसके जो पिछले ईयर का जो क्वेश्चन पेपर था उसके अकॉर्डिंग मैंने सिलेबस को जो है वो निर्धारित किया है चैप्टर्स वाइज। तो मैंने सभी जो भी जितनी भी ट्रेड होती हैं आईटीआई की, उनके बेसिक बेसिक चीज़ों को, कॉमन कॉमन चीज़ों को जो कि वर्कशॉप में यूज़ हो सकती हैं, उनको मैंने सिलेबस में इंक्लूड किया है, है ना। तो जो भी चीज़ें रहेंगी वो वहीं से रहेंगी, जबकि मैंने कुछ एक्स्ट्रा ही इंक्लूड किया है। लेकिन मैं ये फैक्टर ऑफ सेफ्टी लेके चल रहा हूँ कि अगर मैं 50 चैप्टर पढ़ रहा हूँ, भले ही जो है एग्जाम में 15 चैप्टर दे, लेकिन अगर मैं 50 चैप्टर पढ़ लेता हूँ तो वो कहीं ना कहीं वहीं से मिलेगा। तो यही हमारी जो है धारणा रहने वाली है कि हम लोग जो है इसका पूरा कवर करेंगे। बाकी ये फीस है, अभी पचास बच्चों तक जो था वो डिस्काउंट था टेन परसेंट, अभी मैंने पचास और कर दिया है, तो अभी पचास और बच्चों को डिस्काउंट मिल जाएगा। वर्कशॉप टेन आप प्रोमो कोड लगा लेना, ठीक है। बाकी कोई प्रॉब्लम होगी तो ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, इस पर आप क्या कर लेना, व्हाट्सएप कर लेना, ठीक है। पे आप कांटेक्ट कर लेना seven eight double zero three six six zero two one, इस पर आप व्हाट्सएप करना, जो भी आपकी क्वेरीज होगी, जो कुछ भी पूछना होगा वो हो जाएगा। लेकिन जो मैंने तिथि बताई है अभी, वो तिथि आपकी बिल्कुल संभावित है, ऐसा फिक्स नहीं है, लेकिन जो पिछला रिकॉर्ड रहा है उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको बताने की कोशिश की है। तो बार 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 आप कहीं ना कहीं सर्च कर रहे होंगे कि एग्जाम डेट कब होगा, कोई कुछ बता रहा है, कोई कुछ बता रहा है। तो रियल रीज़न यही है कि नवंबर में अभी तो आपका एग्जाम कैलेंडर आ चुका है, जो हमने नोटिफिकेशन नंबर बताया उसका। अब इसके बाद जो है आपके एग्जाम का बिल्कुल नंबर लगा हुआ है, लाइन में है, कतार में है। तो तैयारी को अपने बिल्कुल तैयार रखिएगा, क्योंकि बहुत ही बेहतरीन जॉब है ये। आपको आईटीआई कॉलेज में जाना है, चार पाँच घंटे रहना है वहाँ पे और वर्कशॉप में बैठे रहना है। इसका जॉब प्रोफाइल भी क्या है वो मैंने सिलेबस वाले वीडियो में बताया है, वो जा कर के आप लोग देख लेना। बाकी चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक वगैरह कर लीजिएगा, मुझे पता नहीं है क्या क्या बोलना होता है, बट वो आप लोग कर ही दोगे, ठीक है। Thank you.